नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. मेरा नाम शिबिन। मैं आज इस वीडियो ट्यूटोरियल में आप लोगों को दिखाएंगे, अगर फॉर एग्जांपल आपका पास एक ए फोर साइज का प्रिंटर है और कोई भी प्रिंटर होने दो, लेसर प्रिंटर होने दो, इंक टैंक प्रिंटर होने दो, इंकजेट प्रिंटर होने दो, और आपके पास ऑलरेडी एक कंप्यूटर है, ठीक है ना, उसी से आपको pos सिस्टम लगा सकता है और आपको कोई लेबल प्रिंटर खरीदने की जरूरत नहीं और कोई क्या नाम है रिसिप्ट प्रिंटर लेने के लिए जरूरत नहीं। यही ए फोर प्रिंटर से, फॉर एग्जाम्पल ये जो ए फोर प्रिंटर इधर दिखाई देती है आपको, ये जो ए फोर प्रिंटर है एप्सन का, कोई भी सस्ता वाला प्रिंटर भी चलेगा, मतलब नॉर्मल प्रिंटर भी चलेगा, सात हजार, तीन हजार, सॉरी हाँ तीन हजार का भी एक लेसर प्रिंटर आता है रोश करके जो भी है, उसी से भी आपको अपना pos सिस्टम चला सकता है। तो मैं आपको दिखा देंगे इसमें से किस तरीके से बारकोड प्रिंट कर देंगे और किस तरीके से इनवॉइस प्रिंट कर देंगे इसी प्रिंटर से। आप सबसे पहले क्या करना है, ये जो RainTech P O S billing software जो है ये आपने अपना कंप्यूटर में इंस्टॉल कर दीजिए और इंस्टॉल करने के लिए हम हेल्प कर देंगे आपको, नो प्रॉब्लम। और इसी वीडियो के नीचे भी जो RainTech P O S billing software के लिंक और एक्टिवेशन की सब कुछ मिलती है। तो आ, सबसे पहले हमने बारकोड प्रिंट करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि हमारा जो भी प्रोडक्ट है उसमें सारे में बारकोड इस तरीके से जो बारकोड होती है, बारकोड प्रिंट करके लगाना जरूरी होती है, तभी एक प्रोफेशनल स्टैंडर्ड होती है, क्योंकि कस्टमर्स आके बहुत सारे सारे प्रोडक्ट लेती है और उसमें स्कैन करके हमको सेल करना है। बारकोड इस तरीके से जो बारकोड गन होती है इसमें से स्कैन करके हमको सेल करना है। ये वो एकदम आसान होती है क्योंकि customer for example three hundred two hundred जो भी ज़्यादा क्वांटिटी प्रोडक्ट लेके आया, जैसे supermarket में फॉर एग्जांपल एक ही आदमी लेगा चालीस पचास आइटम्स और हंड्रेड आइटम्स के आसपास लेंगे, ये सारे फटाफट से स्कैन कर देंगे, हम सेल कर देंगे, तो सिंपल हो गया अपना काम। तो इस तरीके से हमने ये यही प्रिंटर में आप चाहिए तो लगा सकता है और आपने प्रिंट करने के लिए ए फोर ए फाइव का शीट यूज कर सकता है, जैसा हाफ ऑफ ए फोर, ये जो ये जो शीट है ए फोर का है, ए फोर है, ठीक है ना, ए फोर का शीट है, इसका हाफ साइज, ठीक है ना, ये आधा साइज है, ए फाइव बोलते हैं इसको। इस तरीके से ए फाइव शीट यूज करके भी आपने अपना सिस्टम लगा सकता है। और ये मैंने आपको दिखा दिया कि आप किस किस तरीके से बारकोड बनाएंगे। बारकोड बनाने के लिए आपको इस तरीके से जो ए फाइव का शीट मिलता है, ए फोर का शीट मिलता है, स्टिकर शीट है, इसमें ऑलरेडी कटिंग है, देखो इस तरीके से आपको दिखाई देता है, देखो ऑलरेडी प्री कटेड पेपर है ये। ये एक शीट निकालने से आपको दिखाई देंगे। फॉर एग्जाम्पल एक शीट मैंने इस तरीके से लिया, देखो इसमें पूरा कटिंग आपको दिखाई देंगे, देखो यानी इस तरीके से जो स्टिकर पेपर है ये बहुत अच्छा एडहेसिव है, ठीक है ना। इस तरीके से जो ए फाइव ए फोर का जो स्टिकर शीट है आप इसका अंदर डाल दीजिए प्रिंटर के अंदर, इसमें कोई सेटिंग अलग से कोई सेटिंग करने की जरूरत नहीं, सीधा आप इस तरीके से डाल दीजिए। देखो यहाँ से आप अपना प्रिंट आना चाहिए।
तो उसके लिए हम अपना जो RainTech P O S billing software में जाएंगे। RainTech P O S billing software में जाकर बार कोड में क्लिक कर दीजिए। एक ही प्रोडक्ट मैंने इसका अंदर ऐड करके रखा हुआ है। देखो ये प्रोडक्ट में मेरे को बारह लाइन लगा देना, बारह लाइन का बार कोड, जनरेट बार कोड। देखो बारह लाइन आ गया। देखो वन टू थ्री फोर करके इसका बारह लाइन, बारह इंटू चार मतलब फोर्टी एट स्टिकर होती है इसका अंदर। मैंने इसको सीधा प्रिंट कर रहा हूँ, सीधा देखो प्रिंट का मान डाल दिया, Epson eight zero five print. देखो ये जो पेपर है खींच के अभी प्रिंटिंग चालू कर देंगे। आपका कोई भी प्रिंटर चलेगा इसमें, यानी ओनली एप्सन का प्रिंटर और एच पी का प्रिंटर, ऐसा कुछ नहीं, कोई भी ब्रांड का प्रिंटर चलेंगे। ए फोर साइज का इंकजेट होने दो, जो भी प्रिंटर आपको लगा सकता है। देखो इस तरीके से बार कोड प्रिंट होके बाहर आ रहे हैं। ये जो कटिंग है एकदम सेंटर में प्रिंट हो जाएंगे वो। मैं आपको एक खींच के दिखा देता हूँ अभी। देखो इतना सिंपल तरीका से अड़तालीस स्टिकर आपको इतना सेकंड्स में आपको मिल जाएंगे। और ये देखो ये आपको इधर दिखाई देंगे, देखो ये देखो, देख लेना, ये आपको सेंटर में आ गया। सबसे नीचे आपको जो दुकान का नाम आ गया, टी शर्ट और रेट सब कुछ इसमें आ जाती है। ये आप अपना प्रोडक्ट में लगा सकते हैं, कोई भी प्रोडक्ट होने दो आपका, वो प्रोडक्ट के ऊपर आप चिपका दीजिए। मैंने इधर ऑलरेडी एक बार कोड लगा रखा है, इसको ऊपर ही लगा रहा हूँ, देखो इस तरीके से डेमोन्स्ट्रेशन पर्पस के लिए। और बाद में ये जो प्रोडक्ट है ना, आपने स्कैन करके और आपका इनवॉइस भी प्रिंट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने इसमें ये फोर का जो शीट डाल रहा हूँ, इनवॉइस का शीट, और ए फाइव का डाल दीजिए, नो प्रॉब्लम। ए फाइव का शीट देखो, ए फाइव का शीट डाल रहा हूँ, ए फाइव का शीट मतलब ये आधा ए फोर है, ये इस तरीके से डालना है, यहाँ यहाँ ऐसे नहीं है, इस तरीके से इधर डाल दिया मैंने। और ये साइड में रख दीजिए इसका जो स्लाइडर जो होती है, देखा ना, इस तरीके से प्रिंटर में बैठ गया पेपर। और बाद में अपना जो RainTech P O S billing software में जाकर के इनवॉइस का पेज में जाइए, pos invoice, और इधर प्रोडक्ट आपने डाल दीजिए। और प्रोडक्ट ऐड करने के बाद आपको जो स्कैन करके सेल कर सकते हैं हम हम बार कोड स्कैन कर देंगे। फॉर एग्जाम्पल हमने देखो ये जो बार कोड है ये लेकर के हमने इस तरीके से स्कैन कर दिया, तुरंत वो प्रोडक्ट उधर आ जाएंगे, ठीक है ना। बाद में इधर ए फाइव सेलेक्ट कर दिया हमने, देखो इधर ए फाइव का जो पॉइंट है, बटन है, देखो इधर ए फाइव सेलेक्ट कर दिया। और अमाउंट जो भी आपने इधर टाइप कर दिया one forty five, आठ सेवन प्रिंट सक्सेसफुली डन। और इसमें भी आपने प्रिंट कमांड दे दीजिए प्रिंट, तो तुरंत वो जो ए फोर स्टिकर, ए फाइव का जो स्टिकर उधर रखा हुआ है वो प्रिंट होकर के नीचे आ जाएंगे, एकदम ब्यूटीफुल प्रिंट आ जाएंगे आपको।
ये जो इसमें बहुत सारा सेटिंग्स है, with G S T, without G S T और कॉम्पोजिशन प्लान जो होती है ना उसका हिसाब से भी प्रिंट कर सकता है। देखो इस तरीके से आपको ए फाइव साइज का इनवॉइस आ जाएंगे, सारे डिटेल्स आ जाएंगे आपको, कंपनी का नाम, प्रोडक्ट का नाम और gst का डिटेल्स, सब कुछ एकदम खूबसूरत billing है, ठीक है ना। और सेम हमने ए फोर में किस किस तरीके से करेंगे देखेंगे। ये, ये जो पेपर हम निकाल के ए फोर का पेपर रख देंगे। देखो ये ए फोर का पेपर है, देखो बड़ा पेपर है, ए फोर पेपर हमने इसके अंदर डाल दिया, देखो ना ए फोर पेपर डाल दिया इसके अंदर। और हमने software के अंदर जाकर के सेम स्कैन कर दीजिए, अपना स्कैन करके कर सकता है। देखो ये प्रोडक्ट जो है मैंने इधर स्कैन कर लिया, तुरंत वो प्रोडक्ट उधर आ गया। वन सेकेंड, स्कैन कर लिया और ये फाइव सेलेक्ट कर दीजिए आपने, और इधर आपने अमाउंट टाइप कर लीजिए one forty five, add save and print, successfully invoice print कर सकते हैं आपको ए फाइव साइज में। देखो प्रिंट, ये जो है ऊपर का ए फोर साइज का जो पेपर है वो खींच के बाहर आ जाएंगे अभी देखो प्रिंट होकर के। देखो इस तरह ब्यूटीफुल प्रिंटिंग आ गई आपको। देखो ये फाइव कितना भी आइटम आएगा ये नीचे आ जाएंगे ऑटोमेटिकली। आइटम जैसे बीस पच्चीस आइटम चालीस आइटम में एक ही शीट में हो जाएंगे। इसमें भी आपको देखो कंपनी का नाम सबसे ऊपर आ गया अपना, मतलब आपका कंपनी का नाम, कस्टमर का डिटेल्स इधर आ गया, प्रोडक्ट्स इधर आ गया। जैसा प्रोडक्ट ऐड करके जाएगा ना, वो एक ही प्रोडक्ट डाला हुआ है, टी शर्ट जो है उसमें जो H S N code, quantity, rate, date, discount amount, G S T जो भी है, ठीक है ना, सब कुछ। अगर अलग स्टेट में सेल करता तो वो भी आएंगे आपको, ठीक है ना। इस तरीके से आपको सारे gst का सारे डिटेल्स आपको आ जाएंगे और I G S T, C G S T का जो डिटेल्स वो भी आ जाएंगे आपको। और सबसे नीचे जो इनवॉइस का मतलब बैंक डिटेल्स और सिग्नेचर करने के लिए स्पेसेस, सब कुछ इसमें आ जाएंगे आपको ए फोर साइज में। इस तरीके से आपने ए फोर साइज भी बिल इसमें इसी software से बना सकता है। आप एकदम सस्ता रेट में आपको ये जो billing सिस्टम आपका दुकान में लगा सकता है। Thank you for watching this video. Thank you. Bye bye.